आप आज तक अपामार्ग को साधारण घास ही समझते आए होंगे, लेकिन ये एक साधारण घास नहीं, बलकि एक चमतकारी ओशद ही है, जिसके बारे में सैंकडो रिशी मुनी ने बताया है, इसका इस्तेमाल तंत्र में किया जाता है। जानते हैं किस लिए? वशी करण के लिए. जी हाँ दोस्तों, वशी करण करने के लिए इससे ज्यादा खास कोई बूटी नहीं है। यह पेड कोई मामूली नहीं, बलकि जगह जगह पाया जाने वाला ये पौधा वशी करण करने के लिए एक दम उत्तम और राम बान है। ध् उत्तम आप में ही बहुत ही ज्यादा खास और विशेश होती है। वैसे तो इस संसार में जीतने भी पेड पौधे हैं। उनकी कुछ न कुछ विशेशता और खासियत अवश्य ही होती है। इस दुनिया में जितने भी पेड पौधे हैं, कोई भी एक भी ऐसा नहीं है जो पिल्कुल बेकार हो। किसी ना किसी में कुछ ना कुछ शक्ति अवश्य ही मौजूद रहती है। और यह सभी चीजे वनस्पति तंत्र के अंतरगत आती है। यानि कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो तंत्र करने के लिए बेहद आवश्यक खास और विशेश हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में कुछ ऐसी जानकारी के बारे में हम आपको बताएंगे कि जिसके माध्यम से आप सामने वाले को अपने वश में कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों की यह परेशानी होती है, कि जिससे वह प्यार करते हैं, जिससे उनकी शादी हो गई होती है, वह उनकी बात ही नहीं मानता है, काफी लोग हमसे इस बारे में पूछते भी है, बताते भी है कि जहां पर काम कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं, उनके आसपास कि जो लोग हैं उनके पडोसी है, वह हमेशा ही परेशान करते रहते हैं, जिसके कारण वे कारे भी नहीं कर पा जिसका इस्तिमाल करके आप सामने वाले को अपने वश में कर सकते हैं, और जिस भी तरह से आप चाहें, उसी तरह से वह आपसे करने लगेगा, यानि कि अगर वो आपसे शत्रुता रखता है, या फिर आपको पसंद नहीं करता है, तो इस प्रयोग को करके आप लाब उठा सक इस जानकारी से आप मन चाहा कार्य कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में ओम नमा शिवाय अवश्य लिखतीजिए, भगवान शिव की कृपा से साधनाओं की सिध्धि प्राप्त होती है, जिससे व्यक्ति परम सुख को प्राप्त करत है, जितने भी मंत्र होते हैं, जितने भी तंत्रिक क्रियाएं होती हैं, यह केवल भगवान शिव के माध्यम से ही सफल होती है, तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया है, कि जो तंत्र होता है, तंत्र की जो क्रियाएं होती हैं, उनमें किसी भी चीज की आवश्यक्ता नहीं पड़ती है, केवल ध्यान के माध्यम से ही तंत्र किया जा सकता है, क्योंकि केवल ध्यान ही वह शक्ती है, जिसके माध्यम से कुछ भी पाया जा सकता है, और तंत्र क्रियाओं को करने के लिए ध्यान को ही माध्यम बनाया जाता है, और उसी चीज इसको एक्सेस किया जाता है, जो सभी लोगों में समान और निश्चित ही होती है, जैसे चेतना सब में होती है. तंत्र करने के लिए आम तौर पर कुछ चीजों की आवश्यक्ता नहीं पड़ती है, क्योंकि यह प्रचंड क्रियाएं होती हैं, जो भी व्यक्ती ध्यान कर सकता है, ध्यान में जब चाहे जैसे चाहे प्रवेश कर सकता है, बिल्कुल शांत होकर बैठ सकता है, अपने दिल की धड़कनों को अचानक से अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हुए तेज कर सकता है, स्लो कर, सकता है तो वह कुछ भी कर सकता है क्योंकि अपने दिल की धड़कनों को बढ़ाना और सलो करना दिमाग के माध्यम से ये कोई साधारन व्यक्ति नहीं कर सकता है ये केवल वही कर सकता है जिसने ध्यान को सिद्ध कर रखा हो और ध्यान को सिद्ध करने के लिए बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की आवश्यक्ता पड़ती है जो हर किसी के बसकी बात नहीं होती है, जो तंत्र क्रियाएं जानता हो। केवल वही व्यक्ति कर सकता है जो ध्यान को पकड़ना जानता हो और दिमाग के संपून खेल को समझता हो क्योंकि दिमाग एक ऐसी चीज है जो किसी भी व्यक्ति को ब्रह्म में डाल सकती है और आपने खुद भी काफी लोग ऐसे देखे होंगे। उन विचारों को बदलने की बहुत कोशिश करता है। इस प्रकार लगातार प्रैक्टिस करने से वे अपने दिमाग पर विजय प्राप्त कर लेता है। तो ये जितने भी बातें हमने आपको बताई है बहुत खास है। जितनी भी चीजें होती है या एक प्रकार की सिध्धी होती है या केवल उसी व्यक्ति को प्राप्त होती है। वही व्यक्ति इन चीजें को कर पाता है जिसने अपने संपूर्ण साथ चक्रों के इस्तेमाल को समझ लिया हो साथ चक्रों को पूरी तरह से सिद्ध किया हो जागरित किया हो कुंडलिनी उर्जा को हर एक चक्र में महसूस किया हो ये कुछ खास जानकारी हमने इसलिए बताई है जिससे आप सीख सके कि तंत्र किस प्रकार किया जाता है क्या-क्या चीजें जरूरी होती है और किन चीजों के माध्यम से तंत्र हो सकता है और आपको यह भी बता दें कि तंत्र की जो क्रियाएं होती है वे सामने वाले व्यक्ति के दिमाग पर अटैक भी कर सकते हैं। इसलिए यही वज़ा होती है कि सामने वाले पर जब कोई तंत्र क्रिया हो जाती है तो सामने वाले व्यक्ति हमेशा ही बेचैनी में होने लग जा भूख प्यास आदी, सब कुछ ही उसकी बेकार हो जाती है, इसलिए तंत्र क्रियाओं को बेहद खतरनाक और सबसे अधिक शक्तिशाली बताया गया है, आपको यह भी बता दें कि जो आज्याचक्र होता है, उसी के माध्यम से तंत्र केवल संभव होता है, इसलिए जितने भी साधू होते हैं, वह रोजाना ही अभ्यास करते हैं, त्राटक का, क्योंकि त्राटक में जितनी शक्तियां होती है, इतनी शक्ति किसी भी चीज में नहीं होती है, और यह सबसे आसान होता है, सबसे पहले तो आप इस बात को समझें, और यह बात देखें कि जो थर्ड आई ह उसके अलावा शरीर में कोई भी ऐसा स्थान नहीं है, जहां आप आसानी से ध्यान लगा सकें, तो वह चीज सबसे आसान होती है। इसी लिए रोजाना आपको त्राटक करना चाहिए। क्योंकि जो व्यक्ती त्राटक को रोजाना करता है, उसकी आँखों में ऐसा प्रचंड वेग होता है कि वह शत्रू, कि अगर आँखों में आखें डाल कर मन में कोई बात बोल दे, तो उसके शत्रू के साथ होनी आप अपनी संपूर्ण मनो कामना को भी पूरा करवा सकते हैं। जो भी चीज़ आप चाहते हैं। अगर आपको त्राटक करने की प्रैक्टिस है तो लगातार आज्ञाचकर पर ध्यान लगाते हुए आप अपनी इच्छाओं को पा सकते हैं। आग्या चक्र बेहद खास और सबसे अधिक शक्तिशाली होता है। आग्या चक्र के जागरत होने से बुद्धी बिलकुल कंट्रोल में आ जाती है। फिर बुद्धी इधर-उधर बिलकुल भी नहीं भागती है। वह बिलकुल शांती से संपून सुख को अनुभव करने अंतरिक त्राटक भी करते हैं। लेकिन इस प्रकार से करते हैं कि जबरदस्ती इस प्रकार हो जाता है कि उनके थर्ड उनय पर दर्द होने लग जाता है। तो ऐसे आपको बिलकुल भी नहीं करना है। जब दर्द होता है तब उसी समय आपको रोक देना है। यह। सबसे स जीवन में फिर कुछ भी अच्छा नहीं हो सकता है। जो बड़ी आसानी से कहीं पर भी मिल जाता है। भी सोमवार बुधवार, शुक्रवार या फिर रविवार के दिन इस पौधे की जड़ को निकाल कर लेकर आ जाना है, सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है, कि ऐसा पौधा आपको चुनना है, जिसके पास आप केवल एक बार जाएंगे, जो आपके घर से दूर हो ऐसी जगह पर दूर देखना है, ये बड़ी आसानी से कहीं भी जंगल में मिल जाता है, तो वहीं पर जाकर आप इस पौधे को सबसे पहले जल दे दें, और एक लोटा जल चड़ा कर इसकी जड़ को लिकाल ले, और अच्छी तरह से धोलें, और एक पत्थर भी ले लें, आप इस बात का ध्यान रखें कि केवल पत्थर पर ही इस जड़ को आपको पीसना है, और जिस समय आप पिसेंगे, तो पीसते समय आपको क्लीम बीज मंतर का उच्चारण करना है, क्लीम भगवान श्री कृष्ण का बीज मंतर है, भगवान श्री कृष्ण को आकर्षण का स तो वशीकरण करने के लिए जड़ को पीसते समय आपको क्लीम बीज मंत्र मन ही मन बोलते जाना है। वव्यक्ति बिलकुल आपके अनुकूल हो जाएगा और आपके वश में हो जाएगा। लेकिन अगर उसे तिलक ना लगा पाए तो आप केवल इतना कर सकते हैं कि अपने उल्टे हाथ की हथेली में इस पेस्ट को रखते हुए अंगूठे से उस पेस्ट को रगड़ते हुए क तिलक लगाते समय थर्ड आउने पर उस व्यक्ति का ध्यान करे। तो दोस्तों करना किस प्रकार है इसकी विधी को सुनिए। पहले आप ये देखिए कि जितनी आपकी उम्र है तो उस संख्या का जोड आपको निकाल लेना है। जैसे कि अगर आपकी उम्र 45 साल है तो 4 प्लस 5 मिलाकर 9 होता है। तो इस प्रकार एक से लेकर 9 तक अपनी संख्या आपको निकाल लेनी है। और अगर आपका सिंगल डिजिट ओर नंबर निकलता है जैसे कि 3, 6 या 9 तो आप खड़ेवार चुने। उन्ही में आपको चिर्चिटा की जड़ को निकाल के लाना है जैसे कि खड़ेवार कौन से होते हैं। तो आपको बता देते हैं ख चिर्चिटा की जड़ को निकाल के लाने के लिए बिलकुल ध्यान से सुनते जाईएगा नहीं तो समझ नहीं आएगा तो कोई फायदा नहीं हो पाएगा। तो जैसा कि हमने आपको बताया वैसा ही आपको अपना दिन चुन लेना है और उसी दिन में जाकर के जो है इसलिए निमंतरण आप पहले ही दे के आवे और ये बोलके आए कि हे व्रिक्ष राज मैं महाकाली का दास महाकाली का सेवक आज धन की समस्या से जूँज रहा हूँ कृपया मेरी मदद आप करना इसलिए मैं आपकी जड़ को कल ले जाने आऊंगा ऐसा बोलकर आजाना इस इस पेड में महाकाली के धन देने वाले गणों का वास होता है जब आप ऐसा बोलेंगे तो ये व्रिक्ष खुद भी महाकाली का सेवक है और दास है तो ये पेड भाई मानकर आपकी मदद करता है तो इसकी जड़ इसी विधी से आपको निकाल करके जो है ले आना है उसके पश्चात इस जड़ को हाथ में पकड़ के कम से कम दस हजार बार इस महाकाली के मंतर का जाप करना है ये धन देने के लिए एक अमोग मंतर है जो कोई भी इसका प्रयोग करता है वह कभी गरीब नहीं रहता है हाथ में जड़ पकड़ते हुए आप ये मंतर बोले ओम क्रीम और समरिध्धिदायक सफलता देने वाली बन जाएगी बस इसके बाद इस जड़ को आप पीस कर इसमें सिंदूर मिला करके जो है रोज रात को सोया करे और अपने थर्ड आई पे ध्यान लगाया करे और मा काली से धन की प्राप्ती हेतु कामना किया करे ऐसा करने से एक हफ अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट में बताए हम आपकी सहायता करेंगे हम आपके लिए ऐसे ही खास वीडियो लाते रहेंगे तो बोलिए हर हर महादेव सब का कल्यान करे